गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब? आज हम G.K का नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं। क्या नाम है इसका? Fascinating birds. ठीक है, इस जो ये G.K वाला चैप्टर है इसमें हम ऐसे अलग-अलग चीज़ें के बारे में जानेंगे जो बर्ड्स के अंदर है, जो हमारे पूरे वर्ल्ड में मिलती है। Birds are the most beautiful animals with feathers and wings. जो बर्ड्स होती है उसके बाद वो एक ब्यूटीफुल वो एनिमल है जिसके पास एक फेदर है और एक विंग्स से वो बनी हुई है। Look at the images of the bird and their unique abilities. अब नीचे कुछ पिक्चर्स दे रखी है बर्ड्स की और उसकी कुछ यूनिक एबिलिटीज़ दे रखी है, मतलब सबसे अलग हटकर जो उसकी एबिलिटी है वो इसमें दे रखी है। Fill in the missing letters to complete the names of the birds in the space provided. इसमें कुछ लेटर मिसिंग है उसको हमें कंप्लीट करना है, ठीक है, जिससे एक बर्ड का नेम बन जाए। तो इसके बारे में जानते हैं हम कि ये बर्ड्स जो है किस तरह यूनिक है। सबसे पहले क्या है, it is the largest flying bird with the biggest wing span. ये सबसे लंबी उड़ने वाली बर्ड है जिसकी बहुत लंबे विंग्स विंग स्पैन है। ठीक है, क्या नाम है इसका? एल्बेट्रोस। ठीक है, A L B A T R O double S, albatross. ठीक है, सामने आप पिक्चर में देख सकते हो जो ये बर्ड है इसका नाम है एल्बेट्रोस। इसके जो विंग्स है ये देख रहे हो, ये विंग्स, ठीक है, अगर आप यहाँ से लेकर इसके यहाँ तक नापेंगे है ना, तो इसको बोलते हैं विंग स्पैन। जो ये बर्ड है इसकी बहुत लम-, बहुत बिगेस्ट मतलब बहुत बड़ी विंग स्पैन है। ठीक है, अराउंड इलेवन फुट। ठीक है, इसका नाम है एल्बेट्रोस। जब यहाँ से लेकर यहाँ तक हम नापेंगे, इस, इसी ये होता है हमारा पूरा इलेवन फुट और इसी को बोलते हैं विंग स्पैन। तो इस बर्ड का बिगेस्ट विंग स्पैन है। अब आगे बढ़ते हैं। The bird with the longest beak. अब बीक क्या होती है? चोंच। ये ऐसी बर्ड है जिसके पास बहुत बर्ड, बहुत लंबी चोंच है। क्या नाम है इसका? Pelican. P E L I C A N, pelican. ठीक है, आप पिक्चर में भी देख सकते हो, ये दिख रही है आपको, है ना, ये सामने पिक्चर में है, इसका नाम है पेलिकन।
ठीक है, इसकी ये देखो बीक, इसकी सबसे लॉन्गेस्ट बीक है। ठीक है, जो ये बर्ड है पेलिकन, इसकी लॉन्गेस्ट बीक है, मतलब लंबी इसकी चोंच है। अब आगे बढ़ते हैं। The bird with the best vision at night. ये एक ऐसी बर्ड है जो रात को बिल्कुल, जिसका बेस्ट विजन है, मतलब जो इसकी आँखों का जो आई साइट है बहुत ज़्यादा तेज है। ठीक है, क्या नाम है इसका? आउल। ये का आप सबको आपने सुना भी होगा, है ना। जो आउल है वो रात को देख सकता है बिल्कुल क्लियर, और जिसकी नज़र बहुत ज़्यादा तेज है, इवन एट नाइट। अब आगे बढ़ते हैं। The bird which build the largest nest. ये एक ऐसी बर्ड है जो अपना नेस्ट, जो अपना घोंसला बना के बहुत बड़ा बनाती है। क्या नाम है इसका? ईगल। ठीक है, आप पिक्चर में देख सकते हो ऊपर। ठीक है, जिसका यहाँ पे नेस्ट बना हुआ है पूरा, सबसे बड़ा नेस्ट ये बनाती है eagle. The bird which goes for longest migration. ये ऐसी बर्ड है, माइग्रेशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना, जाना। तो ये ऐसी बर्ड है जो सबसे बड़ा माइग्रेशन करती है। ठीक है, सबसे मतलब सबसे ज़्यादा ट्रैवलिंग ये करती है एक जगह से लेकर दूसरी जगह तक। क्या नाम है इसका? Arctic tern. ठीक है, Arctic tern, A R C T I C T E R N, Arctic tern. The bird which lays the largest egg. ये एक ऐसी बर्ड है जो अपना जो अंडा ये देती है बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा होता है। लार्जेस्ट एग मतलब सबसे बड़ा एग। ठीक है, क्या नाम है इसका? ऑस्ट्रिच। और ये ऐसी बर्ड है जो सबसे बड़ी है, हाइट में भी ये बड़ी है, जो इसके जो अंडा होता है वो भी बड़ा है, लार्जेस्ट है वो भी। क्या नाम है इसका? ऑस्ट्रिच। आप पिक्चर देख सकते हो इसकी, ये रही हमारी ऑस्ट्रिच। ठीक है, ये सबसे लंबी बर्ड भी मानी जाती है और जो इसका एग है वो भी बड़ा है, लार्जेस्ट एग है इसका। अगला है द स्मॉलेस्ट बर्ड। ये ऐसी बर्ड है जो सबसे ज़्यादा छोटी है। क्या नाम, नाम है इसका? Humming bird. H U double M I N G humming B I R D bird, humming bird सबसे छोटी बर्ड है ये पूरे वर्ल्ड में। ठीक है। The Arctic tern is famous for its migration. It flies from its Arctic breeding ground to the Antarctic and back again each year. तो ये क्या करती है, जो आर्कटिक टर्न जो हमने पढ़ी की जो सबसे बड़ा माइग्रेशन करती है वो आर्कटिक से आर्कटिक से फ्लाई करना शुरू करती है एंटार्क्टिक तक, फिर वापस कुछ सालों बाद या भी हर साल वो वापस अपनी जगह पर आ जाती है। ठीक है, जहाँ से वो शुरू करती है फिर हर, हर एक साल बाद वो वापस अपनी जगह पे वो आ जाती है माइग्रेशन करके। अगला है इंटरेस्टिंग फैक्ट अबाउट एनिमल्स। तो इसमें क्या बताया गया है कि एनिमल्स के बारे में कुछ ऐसी ऐसी बातें बता रखी है जो हमें नहीं पता है। Read the fact given below carefully and understand more about these animals and bird. नीचे कुछ फैक्ट्स दे रखे हैं इन एनिमल्स और बर्ड्स के बारे में, उनको पढ़ना है, उनको समझना है। तो सबसे पहले क्या है ये, Ostrich can run faster than horse and male can roar like lion. जो ऑस्ट्रिच है वो हॉर्स से भी ज़्यादा तेज वो भागती है। जो मेल है वो एक जो मेल ऑस्ट्रिच है वो जो दहाड़ता है वो एक लोयन की तरह दहाड़ सकता है। ठीक है, अगला है an elephant can smell water from up to 19 kilometre away. तो 19 किलोमीटर दूर से ही एक एलिफेंट पानी को सूंघ सकता है, स्मेल कर सकता है, कि बता सकता है कि यहाँ पानी किस साइड होगा। ठीक है, कितनी दूर से, 19 किलोमीटर से ही वो पानी को स्मेल कर सकता है। Koala, koala bear eats only eucalyptus leaves and nothing else. ये सामने आपको बियर दिखाई दे रही है, इसका नाम है कोयला बियर। तो ये क्या करता है, यूकेलिप्टस नाम का एक, एक लीव्स होती है, उसको ये खाता है। ठीक है, इस बियर का नाम है कोयला।
अब ये क्या है फोर्थ नंबर पे, ये है सी हॉर्स। ठीक है, sea horse is the slowest moving fish. तो ये सी हॉर्स है, ये सबसे स्लो चलने वाली फिश मानी जाती है। ठीक है, कहाँ पर होती है? पानी के अंदर होती है, तो सबसे धीरे चलने वाली ये फिश मानी जाती है। अगला है जो फिफ्थ नंबर पे, ये है giraffe. Giraffe has no vocal cord and its tongue is blue black in colour. जो जिराफ है उसका, उसके पास कोई भी वोकल कॉर्ड नहीं होता। वोकल कॉर्ड क्या होता है? जिससे हम अलग-अलग साउंड्स निकाल सकते हैं। तो जिराफ के पास कोई भी वोकल कॉर्ड नहीं होता जो इसकी ये साउंड्स नहीं निकाल सकती। जब कोई हवा हम, हमारे गले में टकराती है तो एक साउंड प्रोड्यूस होती है, लेकिन इसके में ऐसा नहीं होता है। अगर ये कोई आवाज़ निकालती भी हल्की सी बिल्कुल, तो हम जैसे ह्यूमन बीइंग है उसको सुन ही नहीं सकते हैं, जो कि वो आवाज़ जो कि बहुत बहुत कम होती है। ठीक है, जिराफ के पास कोई भी वोकल कॉर्ड नहीं होता है और जो उसकी टंग है कौन से कलर की होती है? ब्लू ब्लैक कलर की होती है। तो आपको समझ में आया जिराफ के बारे में? इसके बाद क्या है? इसके बाद है ये, इसको बोलते हैं हम स्नेल। ठीक है, आप सबने देखा भी होगा, गाँव में देखा होगा, और जहाँ पे मिट्टी मिट्टी होती है ना, वहाँ भी ये स्नेल निकल जाता है बारिश के टाइम पे। तो क्या बताया गया इसके बारे में? Snail can grow a new eye if it loses one. अगर जो ये स्नेल है, अगर वो अपनी एक आई, अपनी एक आँख को खो देता है किसी भी तरीके से, तो वो एक नई भी ग्रो कर सकता है, उसकी नई आँखें भी आ सकती है। ठीक है, जैसे हम ह्यूमन बीइंग हैं, हमारी एक आइज़ ख़राब हो जाती है या फिर कुछ भी हो जाता है, हम लॉस कर देते हैं उसको, ये कोई ख़राब हो गई हमारी आइज़, तो हम उसको नहीं ग्रो नहीं कर सकते अपने आप से, लेकिन जो स्नेल है वो अपनी नई आँख ग्रो कर सकता है। ठीक है, अब है सेवन पे, some duck sleep with one eye open. कुछ डक ऐसे हैं जो अपनी एक आईज ओपन करके सो जाते हैं। अब एक नंबर पे पिक्चर पे क्या बना हुआ है? ये है turtle. Turtle gender can be identify by the noise it makes. जो टर्टल होते हैं, हमें ये जानने के लिए वो मेल है या फीमेल है, ये जानने के लिए उनकी जो नॉइज़ होती है, जो उनकी आवाज़ होती है, उससे हम पहचान सकते हैं।
Male grunts and female hiss. जो मेल टर्टल होता है वो ग्रंट जैसी आवाज़ निकालता है, जैसे घूर घूर करके आवाज़ होती है ना, उस टाइप की वो आवाज़ निकालता है। और जो फीमेल होती है वो हिस हिस करके आवाज़ निकालती है। तो इसे हम पहचान सकते हैं कि जो टर्टल है कैसे मेल है या फिर फीमेल है। ठीक है, जो मेल है वो ग्रंट जैसे कि घुड़ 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 करके आवाज़ होती है ना, इस टाइप की आवाज़ निकालता है। और जो फीमेल वो हिस हिस करके ऐसी साउंड वो निकालती है। अभी नाइन नंबर पे क्या है? ये है butterfly. Butterfly has two compound eyes consisting thousands of lenses. जो बटरफ्लाई के पास दो, मतलब दो कंपाउंड आइज से बनी हुई है उसकी आँखें, जिसके अंदर बहुत थाउजेंड्स ऑफ लेंसेज लगे हुए हैं। जो बटरफ्लाई के जो आइज है ना, उसमें बहुत सारे थाउजेंड्स ऑफ लेंसेज लगे हुए हैं, जिसके वजह से क्या है, उसको बस थ्री कलर्स दिखाई देते हैं। कौन कौन से कलर्स? रेड, ग्रीन और येलो। ठीक है, जो बटरफ्लाई है, जो उसकी आईज है, उसमें थाउजेंड्स ऑफ लेंसेज लगे हुए हैं, जिसके वजह से उसको बस थ्री कलर्स दिखाई देते हैं, वो है रेड, ग्रीन और येलो। ठीक है, Parrot can learn to say hundreds of birds words. जो पैरेट होता है, जो तोता होता है, वो हंड्रेड्स वर्ड्स वो सीख सकता है बोलने के लिए। हंड्रेड वर्ड्स जो है वो सीख सकता है, उसको बोल सकता है। कौन? पैरेट। ठीक है, ये हमने कुछ अलग-अलग फैक्ट्स पढ़े एनिमल्स के और बर्ड्स के। ठीक है, आपको इनको अच्छे से रीड करना है। और जो इससे पहले मैंने आपको करवाया है, क्या करवाया था? Fascinating birds, आपको इसकी एक्सरसाइज बुक में करनी है। ठीक है, आपको ये दोनों की रीडिंग अच्छे से करनी है। कल मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, अपना ध्यान रखिएगा। तो thank you.